है है कि है यह वेल्कुम बैंग टो मैं चैनल जैनेक्स ट्रवल जूब तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाल I how to travel in Australia बेसिकली में पास काफी कुसिंस आते हैं कि ओपल कार्ट कौन सा यूज करना है कौन से एरिया में कौन से कार्ड यूज होते हैं क्या हम मास्टर कार्ड यूज कर सकते हैं ट्रैवलिंग में और हमाई पास कौन से कौन से ओप्सिंस आते हैं पॉब्लिक ट्रांस्पोर्टेशन सबसे पहले topic से traveling में हमारे पास public transportation में आ जाते है tramps, trains, rapid trains, metro और फिर आ जाते है buss, फिर आ जाते है ferries और ये सारे options आते हैं हमारे पास public transport में और अगर हम बात करें अपने उसके प्राइबेट में तो प्राइबेट में भी हमाई पास आ जाते हैं अलग-अलग ओप्सिन्स वह इनके अल्टरेनेटिव ले सकते हो कि बेसिकली सेम सर्विस दे रहे हैं फॉर एक्जामपल टैक्सी जो यहां पर आपको मिल सकती है ओला उबर डीडी काफी फेमस जो कंपनीस है वह आपको और ऑस्ट्रेलिया में भी मिलेगी इनकी सारी सर्विस बाकी यहां पर जारतर लोग वोटर टैक्सी भी यूज़ करते हैं तो वोटर टैक्सी एक अच्छा आपके पास तो आज हम इन सब कैटिग्री के बार में जानते हैं कि हमाने पास कौन से कौन से उप्सिंस है तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्लीज लाइक कॉमेंट एं सबस्क्राइब टू मैं चैनल जैनेक्स रेवल होगी बेसिकली ओपल कार्ट या अगर हम कह सकते हैं किसके अलग-अलग नाम है अलग-अलग ऐरियास में फर इक्जाम्पल सीड्नी में हम इसे कहते हैं ओपल काड जिससे आप पे करते हो अपने किसी भी पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट में अगर आपने ट्रेवल करने हैं और कैन्वेरीं में इसके हैं मैई और हैं परत में इसको कहते है स्मार्राइडर अंडरविन में इसे कहते हैं टैप एंड राइट कार्ट हैं तो अब बात करते हैं कि अगर हमारे पास कार्ड नहीं है तो मैंने क्या किया था तो बेसिकली अगर आपके पास तो आप इन कार्ड को भी यूज करके लाइक पिंग एंड डिरेकली पे कर सकते हो तो यह भी अच्छा उप्सिन रहता है पर माइट भी आइड नो इसके चार्जिस तो से आपको एक्स्टा लग सकते है तो इसके बार में कंफरमेशन जैसी मुझे मिलेगी मैं आपको बताऊं अगर आपके पास कार्ड नहीं हो एक यह मेरी टीप है कि आप अपने मास्टर कार्ड को भी यूज कर सकते हो जो भी डेविट ग्रेडिट जो भी आपके पास कार्ड है तो डेकली उसको यूज कर सकते हो और बात में आप यह अपने कार्ड करा बनवा सकते हो अगर आप बन जाते हैं अब आपको पूछना पड़ेगा कि आप पहले बात किस रीजन में जा रहे हो अगर साथ ऑस्ट्रेलिया में जा रहे हो वहां की चार्जिस अलग है और साथ के साथ स्टुडेंट कंसेसिंस वगेरा सब प्रोसेस अलग है और अगर अगर मुश्व विल्स में यह बाकि मैंने सारी डिटेल इसके बॉक्स में डाल रखी है उसको एक वर जाके देख लेना फिर चलो बात करते हैं कि कार्ज के बार में हम क्लियर होगे तो हमारे पास आज़ते हैं तो बेसिकली इनकी लोकल ट्रेन उप्टे जो चलती रहती है यह आपको कभी भी आपको यहा बेसिकली आपको फर इसमपल एडलेक तो यहां पर न्यू साउथ वेल्स न्यू साउथ वेल्स तो लाइक बिस्बेन मेलबन ऐसे इंटरस्टे ट्रेंज चलती है बिर आज़ते है रैपी ट्रें रैपी ट्रें एक कह सकते कि फास्ट्रेंट आइंड उप इंका नया पॉनसे पर काफी अच्छा है आइगेस कि आने वाले टाइम में यह और मॉस्ट और ओर उस्ट्रेलिया में आ जाएगा इस पर कह सकते की वर्क चल रहे है बाकी हमारे पास आज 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 आए लाइक ट्रेंट आपको बेसिकली सीटीस में यह ट्रैवली का अच्छा कह सकते की आप् लिए में वहां पर यह बेसिकली काफी कम चार्ज करते थे और कई बार चार्ज भी नहीं करते थे जब हम सीटी में होते थे तो यह डिपैंड करता है तो बेसिकली ओपल कार्ट का हमेशा याद रखना कि जब भी आप ओपल कार्ट यूज़ करेंग तो डोंट फोगेट करना पूल जाता है उससे यह सिन होता है कि एक ना स्टेंडर्ट चार्ज इस्ट होते हैं जो काफी हाई होते है तो वो आपके कार्ड में से काट ले काट लिए जाएगा जिससे आपको जारा कोस्टली पड़ीगी आपकी ट्रिप्स तो हमेशा जब भी आप अपने कोई भी त तो अपने दूसरे टोपिक पर चलते हैं कि आपको कार्ट कहां से मिलेंगे देखो यह मैं आपको नस्टार्टिंग से बता रहा हूं और हर वीडियो में बताता हूं कि आप अगर आप एरपोर्ट से आ रहें इंटरनेशनल एरपोर्ट डमेस्टिक डेजन्ट मैटर आप कहीं से भी अपना कार्ड ले सकते हो आप चाहिए यहां पर 7-11 से ले लो या आप कोई भी फार्मेसी की सॉप से ले लो या कोई भी आपर क्य अवारियो सकते हो है और फिर लाप करते हो है कि अपने ट्रांपोर्टिसमंस में हमारे पास ट्रि यजे जैसरे इंस फार्मेस पीन उ oversecules से और wrestling आप टींफ चाहिए हैं उन टेक्सी आ गया काफी फेमस है यलो टेक्सी ट्राइ करना और बाकी वैसे यहां पर हमारे पास पॉब्लिक ट्रांसपोर्ट तो है जिनको आप टारेक्टली इनके वर्फ है वहां पर जाके आप फैरीस ले सकते हो टाइमिंग देख सकते हो और जो भी रिस्पेक्टिट इनकी वैपसाइट है अलग अलग रीजन की उस पर जाके आपको इनकी टाइमिंग की डिटेल्स मिल जाएगी कि कब आपकी फैरीस आईगी और फैरीस आपको कहां पर छोड़ेगी तो यह था अपने वाटर वेस का आपको लैंड में पता चुका हूं ट्रेंस ट्रैंस तो यह सार पर काफी बढ़िया रहे और आप एक स्मार्ट रेवलिंग करो बाकी मेरी वीडियो से अगर आपको कोई इंफोमेशन मिलिए जो आपके लिए बैडिए बैडिए लोग तो तो डोंट फोर्गेट तो लाइक कोमेंट और सब्सक्राइब तो मैं चैनल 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 ट्रेवल जाएगी and don't forget to like, comment and subscribe और बताओ कि आपको वीडियो कैसे लगी और नई concept मैं लेकर आता रहता हूं मेरा यही रहता है कि जितना हो सकता है कि diverse culture, religion, जो भी मिले मैं लेकर आपको दिखाऊं कि food कैसे है, culture कैसे है, लोग कैसे है, तो मेरी वीडियो में आपको कुछ ना कुछ न restrictions का ध्यान रखो, काफी जाएगा important है, अब भी Sydney में lockdown लग गया, तो काफी restrictions है यहाँ पर, बाकी उमीद करते है कि यह जल्दी-जल्दी ठीक हो जे है, और हम सब travel करें, तो मिलते हैं आपको ने व्लोग में नई वीडियोग में नई वीडियोग करें, तो मिलते हैं आपको झाल